जय माता दी। मित्रों, आज के इस वीडियो में जानेंगे बैसाखी त्यौहार के बारे में कि 2023 में बैसाखी का त्यौहार किस दिन है। साथ ही साथ जानेंगे बैसाखी मनाने की परंपरा, पांच प्यारे का नाम, पंच प्यारे कौन थे और बैसाखी मनाने का तरीका क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट ये भी समझेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं बैसाखी मनाने की परंपरा के बारे में। जी हाँ, ऐसा कहा जाता है कि गुरु तेग बहादुर सिखों के नौवें गुरु जो थे वो औरंगजेब से युद्ध करते हुए शहीद हो गए थे। तेग बहादुर उस समय मुगलों द्वारा हिंदुओं पर किए जाने वाले अत्याचार के खिलाफ लड़ रहे थे। तब उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र गुरु गोविंद सिंह अगले गुरु हुए। सन 1650 में पंजाब मुगल अतताइयों, अत्याचारियों और भ्रष्टाचारियों का दंश झेल रहा था, कष्ट झेल रहा था। यहाँ समाज में लोगों के अधिकारों का हनन खुलेआम हो रहा था और ना ही लोगों को न्याय मिल रहा था और ना ही कोई उसकी उम्मीद नज़र आ रही थी। ऐसी परिस्थितियों में गुरु गोविंद सिंह जी ने लोगों में अत्याचार के खिलाफ लड़ने, उनमें साहस भरने का बेड़ा उठाया। उन्होंने आनंदपुर में सिखों का संगठन बनाने के लिए लोगों का आह्वान किया और इसी सभा में उन्होंने तलवार उठा करके लोगों से पूछा कि वे कौन बहादुर योद्धा हैं जो बुराई के खिलाफ शहीद हो जाने के लिए तैयार हैं। तब उस सभा में से पांच योद्धा निकल करके सामने आए और यहीं पंच प्यारे कहलाए, जो खालसा पंथ का नाम दिया गया उसको। पांच लोगों का समूह पंच प्यारे पांचक के भी प्रति माने जाते हैं, जिनमें कंघा, केश, कड़ा, कच्छा और कृपाण है। पंच प्यारे का नाम क्या था? तो भाई दया सिंह, भाई धर्म सिंह, भाई हिम्मत सिंह, भाई मुखाम सिंह, भाई मुखाम सिंह, भाई साहिब सिंह। बैसाखी मनाने का तरीका क्या है, ढंग क्या है? तो बैसाखी मुख्य रूप से या तो किसी गुरुद्वारे या फिर किसी खुले क्षेत्र में मनाई जाती है, जिसमें लोग भांगड़ा और गिद्दा डांस करते हैं। अब हम जानते हैं इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। लोग सुबह उठ करके गुरुद्वारे में जाकर के प्रार्थना करते हैं। गुरुद्वारे में गुरु ग्रंथ साहिब जी के स्थान को जल और दूध से शुद्ध किया जाता है। इसके बाद पवित्र किताब को ताज के साथ उसके स्थान पर रख दिया जाता है। फिर किताब को पढ़ा जाता है और अनुयायी ध्यानपूर्वक गुरु जी की वाणी को सुनते हैं। इस दिन श्रद्धालुओं के लिए विशेष प्रकार का अमृत तैयार किया जाता है, जो बाद में बांटा जाता है। परंपरा के अनुसार अनुयायी एक पंक्ति में लग करके अमृत को पांच बार ग्रहण करते हैं। अपराह्न में अरदास के बाद प्रसाद को गुरुजी को चढ़ा करके अनुयायियों में वितरित कर दिया जाता है। अंत में लोग लंगर का प्रसाद लेते हैं। लंगर में तो आपने भी कभी न कभी ज़रूर प्रसाद पाया होगा, मैंने भी पाया है। मैं तो गोल्डन टेम्पल अमृतसर भी गया हूँ। इसके अलावा दिल्ली का भी जो गुरुद्वारा साहिब है वहाँ पर भी बहुत अच्छा एक ख़ास बात लगती है गुरुद्वारे की, जब भी आप जाइएगा तो आ, सभी को सबसे पहले तो भोजन मिलता है, आपसे पूछा नहीं जाने वाला है कि कौन है और कहाँ से आए हैं। और ख़ास बात, वहाँ गुरुद्वारे में प्रवेश करने से पहले हर जगह देखा है मैंने कि पानी होता है वहाँ पर, आपके चरण अपने आप ही धुल जाएंगे, यानी कि पैर धोए बगैर मंदिर में आप जा ही नहीं सकते हैं अंदर। तो ये खास चीज़ें कुछ लगती हैं मुझे। और अब बात आती है कि 2023 में ये वैसाखी का जो त्यौहार है बैसाखी का, वो कब है। तो बैसाखी का त्यौहार जो है 14 अप्रैल 2023 को है। भारत में वैसाखी पर्व को सिख समुदाय नए साल के रूप में मनाते हैं। ये पर्व प्रत्येक साल हिंदू कैलेंडर विक्रम संवत के प्रथम महीने में पड़ता है। वैसाखी को फसलों का त्यौहार भी कहते हैं हम सभी। वैसे तो ये पर्व जो है पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है, लेकिन पंजाब में ये प्रसिद्ध है। इसके अलावा बैसाखी के दिन ही सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी ने सन 1699 में पवित्र खालसा पंथ की स्थापना की थी, इसलिए भी मनाया जाता है। तो जो बोले सोनेहाल, सत श्री अकाल। इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम बनाते रहते हैं, तो ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आप देख रहे हैं JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL channel. फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें और जाते जाते अपना कीमती सुझाव कमेंट्स के माध्यम से जरूर दें। आपके सुझाव हमारे लिए बेहद कीमती होते हैं।